Question number fifteen, fifteenth question है हमारा एक्स स्क्वेयर माइनस का नाइन एक्स प्लस का ट्वेंटी। इसको हम फैक्टराइज कर रहे हैं स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से। तो मिडिल में जो टर्म है उसको तोड़कर लिखना है, और लिखते कैसे हैं, ये जो कांस्टेंट टर्म है इसके आप प्राइम फैक्टर्स लेंगे। तो टू से टेन, टू से फाइव, फाइव से वन। इन फैक्टर्स को अरेंज करके ऐसे लिखना है कि ऐड करने के बाद कितना आना चाहिए, माइनस का नाइन। और इन्हीं दोनों फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करने के क्या, क्या आना चाहिए, प्लस का ट्वेंटी। तो देखो टू टू ज़ा फोर प्लस फाइव नाइन होता है, लेकिन मुझे तो माइनस का नाइन चाहिए, तो मैं लिखूंगा माइनस का फोर और माइनस का फाइव। अब चेक करके देखो क्या इन दोनों को ऐड करके माइनस नाइन आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। क्या इन दोनों को मल्टीप्लाई करके प्लस का ट्वेंटी आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। तो बस आपको लिखना है एक्स स्क्वायर और माइनस के नाइन एक्स को लिखना है तोड़ कर क्या, माइनस का फोर एक्स माइनस का फाइव एक्स और प्लस का ट्वेंटी एज इट इज। ठीक है, तो देखो इन दोनों को सॉल्व करोगे आप यही आएगा। अब इसके बाद क्या करना होता है, फर्स्ट टू से कॉमन लेना होता है। तो इन दोनों में क्या कॉमन दिखाई दे रहा है आपको, मुझे तो एक्स दिखाई दे रहा है। तो एक्स अगर मैंने कॉमन ले लिया तो ब्रैकेट में आएगा एक्स माइनस फोर। अब जो ये ब्रैकेट है सेम बराबर में इधर पेस्ट कर दो तो वो भी एक्स माइनस फोर आ जाएगा। तो अब बताओ यहां पर क्या नंबर लिखूं जिसकी मल्टीप्लाई एक्स से करूं तो माइनस का फाइव एक्स आ जाए। तो देखो मुझे माइनस का फाइव ही लिखना पड़ेगा। अब देखो इसकी मल्टीप्लाई इससे करके ये आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। क्या माइनस फाइव की मल्टीप्लाई माइनस के फोर से करने के बाद प्लस का ट्वेंटी आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। इसका मतलब पीछे के सारे स्टेप्स करेक्ट। तो हमें क्या करना है अब, इसमें से और इसमें से कॉमन लेना है। ये ब्रैकेट एक्स माइनस फोर दोनों तरफ है तो आप एक्स माइनस फोर कॉमन लेंगे ब्रैकेट में। अगले ब्रैकेट में वो चीज़ें आ जाएंगी जो ब्रैकेट में नहीं है। क्या नहीं है देखो ब्रैकेट में, एक तो एक्स नहीं है, ये तो ब्रैकेट के बाहर है तो उसे लिखो, और देखो इस ब्रैकेट के बाहर माइनस फाइव है उसे भी लिखो। तो फैक्टराइज करके हमारा आंसर आया है x minus four x minus five, यही हमारा आंसर है। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर।